Okay guys, Bullet Echo India game में आज हम बात करने वाले हैं Top 5 Heroes के बारे में। सबसे पहले तो एक बात मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पे आपको जितने भी हीरोज़ देखने के लिए मिलते हैं, अगर आप इनको अपग्रेड नहीं करेंगे तो ये सभी के सभी बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस आपको करके देने वाले हैं। जी हाँ, क्योंकि अब बंदों ने क्या किया है कि जिनका जिनका फेवरेट जो जो हीरोज़ हैं उन सभी को अपग्रेड कर लिया है और उन्हीं के साथ गेम प्ले करते हैं। तो अगर आप कोई सा भी हीरोज़ लेते हैं और उसको अपग्रेड नहीं करते हैं तो फिर आपको गेम प्ले करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, आपको जो भी हीरो पसंद आता है उसको सबसे पहले तो अपग्रेड कर लीजिए बहुत ही अच्छे से, ताकि जब आप गेम प्ले करें तो आप मज़ेदार गेम प्ले कर पाएँ। नहीं तो एक ही गोली में आप फिनिश हो जाएंगे अगर आपने किसी भी हीरो को अपग्रेड नहीं किया तो, क्योंकि इसमें आपको ऐसे ऐसे हीरोज देखने के लिए मिलते हैं जो सिर्फ आपको एक ही गोली में फिनिश कर देंगे। जी हाँ, बिल्कुल एक गोली काफ़ी है आपको मारने के लिए, क्योंकि इनकी ऐसी ऐसी एबिलिटीज़ है। तो पाँचवें नंबर पे जिस हीरोज़ को हमने रखा है उसका नाम है ड्रैगून। जी हाँ, अगर आप इसको यूज करते हैं तो सबसे पहले जब आप इसको अपग्रेड कर लेते हैं तो हम आपको बता दें कि इसका आर्मर चला जाता है 1500 से 2000 तक। जी हाँ, तो इसका आर्मर आपके लिए बहुत ज़्यादा सेफ्टी देता है, बहुत ज़्यादा कवर देता है और हेल्थ भी चला जाता है वैसे ही 1500 2000 के आसपास इसका हेल्थ भी चला जाता है और डैमेज भी 100 के आसपास चला जाता है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। तो ये और इसकी स्किल की बात करें तो हम आपको बता दें कि इसमें एक मिलता है ब्लिंक करके स्किल। इससे क्या होता है कि जब आप स्किल का यूज करते हैं तो ये जंप करके एक जगह से दूसरे जगह तुरंत ही चला जाता है। मान लीजिए अगर आपके पास आप फाइटिंग कर रहे हैं और आपका एमओ फिनिश हो गया, रिलोडिंग लेने लगा, तो अब आप क्या करिए कि जंप करके एक जगह से दूसरे जगह ईजिली चले जा सकते हैं बहुत ही ईजी तरीके से। और इसमें आपको एक बैटल किट मिलता है। मान लीजिए आपको किसी बंदे ने बहुत ज़्यादा फायरिंग कर दिया और आपका हेल्थ कम हो गया है तो आप बैटल किट के ज़रिए ईजिली अपने आप को मेडिकिट ले सकते हैं। तो ये बहुत ही शानदार करेक्टर है। जी हाँ, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो सबसे पहले तो इसको अच्छे से अपग्रेड कर लीजिएगा, पूरा अच्छे से सुप्रीम लेवल तक इसको अपग्रेड कर लीजिएगा, तब ये आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट देने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं अपने चौथे नंबर हीरो के बारे में। तो चौथे नंबर पे हमने रखा हुआ है यहाँ पे फ्रेडी को। जी हाँ, अगर आप फ्रेडी यूज करते हैं तो ये तो बहुत ही शानदार है, लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूँ, आप इसको स्क्वाड में ज़्यादा यूज करिएगा। अगर आप सोलो मोड में खेलेंगे तो फिर आप बहुत ज़्यादा हारेंगे। तो ये सबसे बेहतरीन है स्क्वाड के लिए। मान लीजिए 4 बंदे या 3 बंदों का स्क्वाड होता है, तो अगर आप उसमें जाते हैं और आपके बहुत सारे बंदे गन यूज करते हैं तो आप इजली इसमें एक स्किल है कि आप इसमें ग्रेनेड को यूज कर सकते हैं, जो कि इसका टॉप लेवल है। जी हाँ, ग्रेनेड को यूज कर सकते हैं। मान लो कि आपके पास 4 बंदे फायरिंग कर रहे हैं और 4 बंदे आपके फायरिंग कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, दूसरे ओपोनेंट के पास एक बम इजीली फायर कर देंगे, एक बम से सब के सब फिनिश हो जाएंगे। एक ही ग्रेनेड से सबको मार सकते हैं स्क्वाड वाले में।
तो अगर इस करेक्टर का आप यूज करते हैं तो सबसे पहले तो इसको अच्छे से अपग्रेड कर लीजिएगा, पूरा अच्छे से सुप्रीम लेवल तक इसको अपग्रेड कर लीजिएगा, तब जाकर ये आपको टॉप लेवल रिजल्ट देने वाला है। अगर आप इसको सुप्रीम लेवल अपग्रेड नहीं करेंगे तो फिर ये बहुत ही नूब करेक्टर है। और आप कोई भी हीरो यूज करिए, मैं आपको एक बार और बता देता हूँ, अगर आप कोई भी हीरो यूज करते हैं तो सबसे पहले तो उसको आप अपग्रेड करके रखिए सुप्रीम लेवल तक, तब जाकर वो आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट देने वाला है। अगर आप कितना भी मजबूत करेक्टर यहाँ पे ले लीजिए, हीरोज कितना भी बेहतरीन ले लीजिए, अगर आप उसको अपग्रेड नहीं करेंगे तो वो नूब की तरह आपको रिजल्ट देने वाला है। और अगर आपने हमारा टिप्स और ट्रिक का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देख लीजिए, उसमें मैंने आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है इस गेम को कैसे आप खेल सकते हैं और इजीली विन कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं एक बात और क्लियर कर देता हूँ, अभी मैं जो हीरोज़ के बारे में बता रहा हूँ, जितने भी हीरोज़ मेरे पास अभी तक अनलॉक हैं, जी हाँ, उन्हीं में से मैंने टॉप फाइव चुना है। तो जो मेरे पास अभी अनलॉक करेक्टर हैं उन्हीं को मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे मान के चलिए ये सभी मेरे पास अनलॉक हो जाते हैं, कौन इतना पैसा वेस्ट करे भाई इनको खोलने के लिए। वैसे फ्री में मिल जाए तो ठीक है, वरना मैं पैसा इन्वेस्ट करके इनको लेने वाला नहीं हूँ। जी हाँ, तो अगर मान लीजिए मुझे फ्री में सारे करेक्टर मिल जाते हैं तो फिर मैं एक और वीडियो लेकर आऊँगा, इन सभी में से मैं टॉप फाइव बताऊँगा। अभी मेरे पास जितने भी करेक्टर हैं, जितने अनलॉक हैं, उन्हीं में से मैं आपको टॉप फाइव बता रहा हूँ। तो अब चलिए बात करते हैं अपने वीडियो के बारे में। तीसरे नंबर पर हमने रखा हुआ है ब्लोट को। जी हाँ, और ये ब्लोट तो बहुत ही तगड़े लेवल का है भाई, मतलब इसका तो काम ऐसा है कि ये तबाही मचा देता है। हम आपको बता दें कि इसमें आपको आर्मर, अगर आप इसको अपग्रेड कर लेते हैं तो इसका भी आर्मर हज़ार से ऊपर ही जाएगा और हेल्थ भी हज़ार के आसपास चल जाता है। और डैमेज तो भाई साहब, डैमेज क्या बताएं, ये डैमेज एक गोली काफ़ी है। अगर आप इसको सुप्रीम लेवल तक अपग्रेड कर लेते हैं तो इसका एक गोली काफ़ी है किसी भी एनिमी को फिनिश करने के लिए। तो आप समझ सकते हैं इतना खतरनाक ये डैमेज देता है। तो ये तो बहुत ही सुप्रीम लेवल है। और हम आपको बता दें कि इसमें आप शील्ड भी यूज कर सकते हैं। जी हाँ, मान लीजिए कोई बंदा आ रहा है तो आप आगे शील्ड यूज कर लीजिए और शील्ड के सहारे आप दूसरे बंदे को एक गोली में फिनिश कर लीजिए। अगर आप इसको सुप्रीम लेवल तक अपग्रेड कर लेते हैं तो फिर ये तो बिल्कुल ये समझिए कि दूसरों बंदे के लिए एक काल है, बिल्कुल काल, यमराज की तरह ये काम करता है। एक गोली ख़त्म, एक गोली से ज़्यादा इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इसको सुप्रीम लेवल तक अपग्रेड कर लेते हैं तो। जी हाँ, उसके बाद इसमें यहाँ पे एक बैंडेज का ऑप्शन मिलता है जो मेडिकल की तरह आप इसको यूज कर सकते हैं। तो इसमें आपको ये बहुत ही ज़्यादा डैमेज देता है, यही इसका स्किल है, एक गोली ख़त्म कर देता है सुप्रीम लेवल तक।
दूसरे नंबर पे इसलिए मैंने इसको रखा हुआ है, ये तो डैमेज थोड़ा कम ही देती है, 97 का डैमेज देती है, लेकिन अगर आप इसको अपग्रेड कर लेते हैं तो ये भी ज़्यादा देगी, मान के चले तीन से चार सौ तक ये डैमेज ईजिली देगी। लेकिन इसका सबसे ख़तरनाक काम ये है, इसका जो यहाँ पे स्किल है, ये एक जगह से दूसरे जगह बहुत ही रफ्तार तरीके से ट्रेवल कर सकती है। मतलब आंख झपकते ही एक जगह से दूसरे जगह ये ट्रेवल कर सकती है, इसका यही एबिलिटीज है। जी हाँ, ये एक सेकंड में किसी भी बंदे के शरीर को आर पार कर जाएगी और फिनिश कर देगी, जितना डैमेज देना होगा इसको दे दे देगी। और अगर आप दो तीन बार इसको यूज कर लेते हैं इसके स्किल को, तो फिर कितना भी शानदार बंदा हो वो फिनिश कर देगी ईजिली, शरीर के आर पार जाकर पूरा डैमेज देती है भाई, एक सेकंड में उस शरीर के आर पार चली जाती है। बहुत ही तगड़े लेवल का, मतलब बहुत ही खतरनाक है। तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इसको भी आप सुप्रीम लेवल तक अपग्रेड कर लीजिएगा। बहुत सारे लोगों के पास ये कैरेक्टर नहीं होगा, अगर आप पैसे लगाएंगे तब जाकर शायद ये कैरेक्टर मिल जाएगा, वैसे तो फ्री में शायद मिलने वाला नहीं है। अब हम बात करते हैं अपने फर्स्ट नंबर हीरो के बारे में। तो हमने इसको रखा हुआ है फर्स्ट नंबर पे बेस्टियन हीरो को, क्योंकि भाई साहब ये देख लीजिए मैंने इसको सुप्रीम लेवल तक अपग्रेड कर रखा है। और इसका आर्मर कितना गया है, चौबीस सौ पचासी का आर्मर गया है, तेरह सौ पैंसठ का हेल्थ है, एक सौ सात का डैमेज देता है। अब सबसे बड़ी बात भाई साहब, यहाँ पे इसके पास मिल जाता है शील्ड, जो कि सात सेकंड तक आपके पास रहता है। अगर आप शील्ड का यूज करते हैं तो सात सेकंड तक आपको पूरा प्रोटेक्शन देगा, और चाहे बंदा कितना भी स्ट्रांग हो, फायर कर रहा हो, बिल्कुल ये बिल्कुल डैमेज नहीं होता है और सामने वाले बंदे को ख़त्म कर देता है भाई यहाँ पे। और मैं सबसे ज़्यादा यूज इसी का करता हूँ, क्योंकि ये तबाही एकदम करेक्टर नहीं, ये हीरो तो पूरा एकदम समझ जाओ ये भी यमराज है, एकदम खड़ा हो जाएगा शील्ड प्रोटेक्शन के साथ और फिर तर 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 ख़त्म कर देगा पूरा, एक साथ पूरे स्क्वाड को मारता है। ऐसा नहीं है कि सिंगल बंदे को, अगर आ जाएगा अपने पर तो पूरे स्क्वाड को ही ख़त्म करता है, इतना खतरनाक ये हीरो है। तो मैं तो सबसे ज़्यादा इसी का यूज करता हूँ। और इसमें यहाँ पे एबिलिटीज़ के नाम से शील्ड मिलता है, उसके बाद से बैटल किट मिल जाता है, उसके बाद से आर्मोर्ड मिल जाता है, फिर यहाँ पे डिफेंडर मिल जाता है। ये सभी आपको जब अपग्रेड करेंगे तब आपको मिलेंगे ईजिली। तो ये बहुत ही, और इसके पास मशीन गन है भाई, तो बहुत ही तगड़ा फायरिंग भी करता है, बिल्कुल धक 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 मारता है। तो ये तो पूरा मान के चलिए काल है इस गेम में, इसका कॉस्ट्यूम भी देख लीजिए पूरे काल की तरह है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए, और आपको किस तरह का इसमें और वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट करके बताएंगे, तो हम ज़रूर उस तरह का वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। तो thanks for watching. Channel पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसी रोमांचक तगड़ा बेहतरीन वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। Thanks for watching.